घायोड एक चोटे से गेट की तुन्हा होता है जो खाली एक डिरेक्शन में इलेक्टॉन्स को फ्लो करना होता है क्युमके ये जो बैन्द है डायोड के उपर Normally white, silver, को उसे क्लीर का band ये डायोड के cathode को indicate करता है cathode यानी जिसके अंदर लेक्टॉन्स जाएंगे जिसके through, तो क्योंकि इसका cathode इस तरफ है तो ये खाली electrons को इस direction में flow करने देगा इस तरफ और दूसी तरफ से ये electrons को रोकेगा तो इस तरफ इसकी ideally zero resistance होगी लेकिन अगर electrons इस तरफ से आएंगे ideally इसकी infinite resistance होनी चाहिए लेकिन असल में ऐसा नहीं होता इस direction में जहां पर ये अलाव करता है electrons को वहां पर इसकी थोड़ी से resistance होती है और इस तरफ से इसकी ज़ादा resistance होती है लेकिन infinite नहीं होती और जब हम उस resistance से उपर चले जाते हैं यानि voltage ज़ादा हो तो the diode का जो gate effect है वो basically खतम हो जाता है and it does allow electricity to pass, current to pass in the other direction तो diode diode का symbol एक arrowhead जिसके आगे एक simple सी बार होती है ये होता है ये diode का symbol होता है और diode को बहतर समझने के लिए हम एक simple circuit बना सकते हैं इस circuit में basically power rails हमने breadboard पे बैटरी के साथ जोड़ी है negative power rail जो है बैटरी के negative terminal पे और positive power rail बैटरी के positive terminal पे हमने जो है positive power rail को हम connect किया हुए एक resistor से जो LED की positive leg में connected है LED की negative leg जो है हम connect करेंगे diode के anode से off और हम diode के cathode को connect करेंगे बैटरी के negative terminals से और LED on हो जाता है ये diode जो है अभी current को basically जो है task होने दे रहा है अगर हम diode को उल्टा लगाएं तो क्या होगा अगर हम diode का diode को उल्टा लगाएं diode का cathode sorry diode का anode हम battery के negative terminal पे लगा दें तो LED on नहीं हो रहा और basically diode जिससे नहीं काम करते है diodes कहां पे हम use करेंगे basically इनके applications बहुत जादा है लेकिन उनमें से एक है AC to DC conversion और उसके लिए हम या तो four diodes यूज कर सकते हैं या किसी और combination में जो AC और AC को basically DC में convert करे या फिर हम बजार से ये वाला full bridge rectifier के खरी सेथे हैं करेंगे करेंगे